हेलो दोस्तों, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। स्वागत है आपका Bharat ek mauj में। इतनी बोरिंग ओपनिंग मैं करते करते खुद बोर हो गया हूं, तो आप कितना चटते हो गए ये सुन के। पर मैं माफ़ी चाहता हूं। मैं यही बोलता हूं, मैं सोच रहा हूं इसके बारे में कि ओपनिंग को कुछ चेंज करा जाए, उसको और इंटरेस्टिंग बनाया जाए, ताकि आपको शुरू में ही बोर इतना हो जाए शो में कि यार सुन सुन के पक गए इस बात को। तो मैं प्रॉमिस करता हूँ इस ओपनिंग को चेंज करूंगा, लेकिन अभी की तो सच्चाई ये है कि आपके पास एक और मैं Bharat ek mauj का एपिसोड लेके आ गया हूँ। और आप गौर कर रहे होंगे हमारी जो बैकग्राउंड सेटिंग है वो फिर से पुराने वाली हो गई है, क्योंकि अब थोड़ा बहुत लॉकडाउन खुला तो मेरे डायरेक्टर साहब और मेरे मित्र यहाँ पे आ गए जो वो डायरेक्ट कर रहे हैं आज इस एपिसोड को, कैमरा के पीछे हैं। तो पहले मैं अकेला कर रहा था तो मुझे खुद हाथ में पकड़ के करना पड़ता था, अब वो आ गए तो इसलिए हम इस सेटिंग पे पहुंच गए हैं। तो आइए देखते हैं इस बार का Bharat ek mauj. प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि इंडिया अपने कोविड के एक्सपीरियंसेस दुनिया से शेयर करना चाहती है। अब कुछ लोगों को क्या है कि प्रधानमंत्री के मुंह से कुछ निकला नहीं और लगे तफरी लेने के लिए कि भाई क्या शेयर करोगे। आप ये देखो कि जब भी कोई ऐसी आपदा विपदा आती है तो जितनी इंफॉर्मेशन एक दूसरे के साथ शेयर करी जा सके उतना ह्यूमैनिटी का भला होता है। और ये बड़ा नोबल स्टेप है हमारे प्रधानमंत्री जी का कि वो ये बोल रहे हैं कि हम दुनिया से अपने कोविड के तजुर्बे शेयर करना चाहते हैं। इंपॉर्टेंट बात इसमें यह है कि इन तजुर्बों से दुनिया को वो ये बताना चाहते हैं कि जब इस तरह की महामारी, बीमारी या कोई ऐसी आपदा, नेचुरल डिजास्टर कुछ भी हो तो क्या क्या नहीं करना है। इस सब ये इस इंफॉर्मेशन का जो डेटाबेस है इंडिया से बेटर किसी कंट्री के पास नहीं है। क्या क्या नहीं करना है, मतलब वो बताएंगे उनको कि भैया ये रैली मेले नहीं करो, ठीक है, और जो है भीड़ भड़क्का मत इकट्ठा करो, और पहले से तैयारी करके रखो, वैक्सीनेशन के बारे में लापरवाह मत हो, ऑक्सीजन सिलेंडर का इंतजाम करो, और जो coronil, गौमूत्र इस किस्म के आइडियाज़ हैं इसके बारे में भी दुनिया को अवगत कराएंगे कि ये चीज़ें हैं, अगर आप जो जो कुछ हमने किया है अगर आप वो सब नहीं करोगे, अगर आप उन सब से बचोगे तो आप कोविड से डील करने के लिए ज़्यादा बेटर इक्विप्ड होगे। ये था उनका इंटेंशन। इस इंटेंशन में क्या गलत बात है? आदमी कुछ बोलता है, अच्छे इंटेंशन से बोलता है, उसकी भी लोग तफरीह लेने लग जाते हैं। उनका इंटेंशन सिर्फ यही है कि हमारी गलतियों से वो सीखें और वो गलतियां ना दोहराएं।
हमने Covid specific health infrastructure develop करने पर जोर लगाया। हमने अपने ह्यूमन रिसोर्सेज को कोरोना से लड़ने के लिए ट्रेन किया।
दोस्तों, अब कुछ खबरें हमारे प्यारे, दुनिया के प्यारे उत्तर प्रदेश से।
उत्तर प्रदेश में जो विमेन कमीशन की मेंबर हैं मीना कुमारी, उन्होंने एक बयान दिया है कि माँ बापों को लड़कियों को मोबाइल फ़ोन नहीं देना चाहिए, उससे लड़कियां बिगड़ जाती हैं और लड़कों के साथ भाग जाती हैं।
सबसे पहले मैं सबको यही बोलती हूँ, लड़कियाँ मोबाइल से काम कर बातें करती रहती हैं और यहाँ तक मैटर पहुँच जाता है कि उसको लेके भाग जाती हैं शादी के लिए।
मतलब लड़कों के साथ भागने का पूरा प्रोसेस, इसका जो इनिशिएशन होता है ये मोबाइल फ़ोन की वजह से होता है। ये वुमेन्स कमीशन की मेंबर है, ठीक है जी। ये उसी तरीके का लॉजिक है कि अगर कोई घटना घटती है, बुरी घटना घटती है किसी महिला के साथ, तो सारी दुनिया उसको सलाह देने के लिए आ जाती है, रात को घर से बाहर क्यों निकले, घर से बाहर मत निकलो, ये वाले कपड़े मत पहनो। मतलब सारा जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो उसी के ऊपर डाल देते हैं कि तुम्हें ये सब करना है। बेहतर होगा कि विमेंस कमीशन की मीना कुमारी जी ये मोबाइल फ़ोन ना लड़कों से छिनवा लें, क्योंकि अगर लड़के रात को घर से निकलना बंद कर दें हैं तो, और लड़के मोबाइल फ़ोन ना रखें तो हो सकता है इन घटनाओं में कमी आ जाए। लड़कियों के ऊपर हर चीज़ के लिए ये बोलना कि तुम अब मोबाइल फ़ोन भी मत रखो, ये विमेंस कमीशन की मेंबर को शोभा देता है या नहीं देता, ये मेरे से ज़्यादा आप सोच लो और आप खुद ही सोच के ये फैसला कर लो कि ये किस किस किस्म का बयान है। बट क्योंकि उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश में कुछ भी होता है। pratapgarh जिले में उत्तर प्रदेश के एक और हमारे देश की सुपर पावर होने का सबूत मिला है कि वहाँ पे कोरोना देवी का एक टेम्पल बना दिया है गांव वालों ने और उसकी पूजा करने लगे हैं ये सोच के कि अगर हम कोरोना देवी की डेली यहाँ पे पूजा करेंगे तो ये बला टल जाएगी। ऐसे कर करके ही तो हम सुपर पावर बने हैं। इस किस्म का टेम्परामेंट फैलाने वाले लोगों की कोई कमी नहीं है हमारे मुल्क में। लेकिन गांव वाला की आस्था को क्या दोष देना जब बड़े बड़े पढ़े लिखे लोग इस तरह की चीज़ों में बिलीव करते हैं। पिछली बार मैंने बताया था हेमा मालिनी अपने घर में आरती कर रही थी गो कोरोना गो करके, baba ramdev जी कुछ कुछ और शगुफे छोड़ते रहते हैं। इन सब के चलते गांव वालों की आस्था को उंगली उठाना ये थोड़ी गलत बात होगी। बहरहाल इंपॉर्टेंट बात यह कि उत्तर प्रदेश में ये घटना भी हुई और इससे उत्तर प्रदेश जो है हमारे जो है वर्ल्ड रैंकिंग में और थोड़ा सा ऊपर चला गया। पहले ही काफ़ी ऊपर था, अब और ऊपर चला गया है। और तीसरी घटना तो आपको पता ही है, राम मंदिर की जो ज़मीन है वो 2 करोड़ से 18.5 करोड़ की होगी थोड़ी सी देर के अंदर, ठीक है। अब किसने खरीदी किसको बेची ये सुन सुन के तो आप पक गए होगे, और हुआ क्या ये सुन सुन के आप पक गए होगे, तो ये मैं उस बात को दोहराऊंगा नहीं। बड़े सारे प्रोग्राम राइटअप वगैरह इस चीज़ पे हुए हैं, उस सबको बोलने का कोई फ़ायदा नहीं है। बट मेरा सिर्फ इतना कहना है, इस बात पे इतना हल्ला गुल्ला मचाने की कोई ज़रूरत है नहीं भैया। God can afford 18.5 crore, me and you can not, but God can, so chill pill.
हमको आरोप लगते ही रहते हैं। मैं 100 साल से आरोप ही देख रहे हैं हम लोग। हम पर महात्मा गांधी की हत्या के आरोप लगे, आरोप से हम चिंता नहीं करते। आप भी चिंता मत करिए, आप खूब लगाइए।
और हमारे प्यारे चहेते बाबा जी baba ramdev जी ने एक और शगुफा छोड़ा है। इतने दिन से ये भाषणबाजी करने के बाद कि मैं तो आयुर्वेदा लेता हूँ, योगा है, coronil है, फलाना है, ढीमका है, एलोपैथी को गाली देने के बाद, डॉक्टर्स के लिए उल्टा सीधा बोलने के बाद, हर किस्म की अनसाइंटिफिक तथ्यों को फैलाने के बाद, बरगलाने के बाद, अब उन्होंने बयान दिया है कि वो भी जो है ना कोरोना का वैक्सीन लगवाएंगे। ये सब बोलने के बाद अब वो भी इवेंचुअली एलोपैथी के पास जा रहे हैं। बाबा जी, आपको वैसे कई इंजेक्शन लगवाने की ज़रूरत है, जिसमें जो है अकल का भी एक इंजेक्शन होता है, कहीं मिल जाए तो वो भी लगवा लो।
वैक्सीन लेने वाला हूं नहीं अमित भाई, क्योंकि मुझे उसकी जरूरत नहीं है, इसलिए इसके लिए पागलपन भी नहीं होना चाहिए।
अच्छा, आप नहीं लेने, मैं पूछने वाला था आपसे। नहीं, आप वैक्सीन नहीं लेने वाले हैं, ये वादा कर रहे हैं आप हमारे चैनल पर?
लेकिन तो डबल वैक्सीन की डोज लगवाएं और साथ योग आयुर्वेद की डबल ताकत और पालें, तो जल्दी लगवा लेंगे।
कब तक लगवा रहे हैं?
दोस्तों, स्विस बैंक में इंडिया का जितना पैसा है वो इतना ज़्यादा हो चुका है कि पिछले 13 साल में इतना अमाउंट कभी भी स्विस बैंक में नहीं था। कोई 20,700 करोड़ रुपए की फिगर आ रही है कि जितना हिंदुस्तान का पैसा स्विस बैंक के अंदर है। आपको याद होगा कि आपको एक टॉफ़ी दी गई थी कि वहाँ से सारा पैसा आएगा, फिर उसमें से सबके पास 15-15 लाख रुपए आएंगे और ब्लैक मनी पे धावा बोला जाएगा। इस चक्कर में आपको नोटबंदी का भी एक टॉफ़ी दी गई जिसके लिए आपने धक्के भी खूब खाए। लेकिन इवेंचुअली हुआ ये है कि अब इतना पैसा हो गया स्विस बैंक के अंदर जो पिछले 13 साल में कभी नहीं हुआ था। कोई हिसाब देने वाला है नहीं, क्योंकि दुनिया किसी और चीज़ में, हिंदुस्तान किसी और चीज़ में मगन होकर रखा हुआ है जिसको भक्ति के नाम से जाना जाता है। मगर सच्चाई ये है, चलो कुछ भी सही, कम से कम switzerland में तो अच्छे दिन आए। भाई उन्होंने ये बोला था कि अच्छे दिन आएंगे, ये थोड़ी बोला था कि कहाँ आएंगे। आप खाम खाई मान के बैठ गए कि यहाँ इंडिया में अच्छे दिन आएंगे। नहीं, अच्छे दिन आएंगे, कहीं ना कहीं तो आ ही जाएंगे, और आ गए कहीं।
modi जी को जिताएंगे, भाजपा को बहुमत दिलाएंगे।
हाँ, तभी तो अच्छे दिन आएंगे।
तो दोस्तों, ये था इस बार का bharat ek mauj. उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आया होगा और ऐसी मौजें लेके मैं आपके पास आता रहूँगा आने वाले टाइम में भी। जैसा कि मैं पहले बता चुका हूँ, हमने एक एपिसोड बढ़ा दिया है, तो कुछ लोगों की जो शिकायत थी कि बहुत देर देर बाद आता हूँ, उम्मीद करता हूँ थोड़ी सी दूर होगी। और जाते जाते मैं नताशा नरवाल, देवांजना कलिता और आसिफ इकबाल तन्हा को मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि 365 दिन से ज़्यादा जेल में रहने के बाद आखिरकार हाई कोर्ट ने उनकी बेल अप्रूव कर दी और सुप्रीम कोर्ट ने भी उस पर ठप्पा लगा दिया है। तो मुबारक हो पूरे देश को और आप सभी को कि ये तीन बच्चे जो देश की कॉन्स्टिट्यूशन के लिए लड़ रहे थे, जो सच के लिए लड़ रहे थे, अमन और शांति के लिए लड़ रहे थे, और एक्चुअली लड़ भी नहीं रहे थे, सिर्फ बोल रहे थे, इनको आखिरकार थोड़ी आज़ादी मिली है। मिलते हैं अगले bharat ek mauj में।
रे जनता ऊंच नीच के पापड़े में लड़ते पड़ते गोल, फिर भी बाज न आए बंदर बाट के झोल। संत मंत्री पुलिस कलेक्टर सभी कड़ा माडोल, ज्ञान में खोट न आए bharat ek mauj. रे पीटी उषा पीछे छोड़े मलिया modi मेल, चौकीदार जो दिन में सो गया
बन गए देश की रेल। अरे चटनी एक ऐसी भैया स्वाद सभी सभी रोल, मजे में फिर भी ले चटकारे Bharat ek mauj. अरे चड्डी गई खजूर पे और मौसम हो गया है सोस, महाभारत के काल में हो गई इंटरनेट की खोज। पहलू का सिमर अकबर मांगे जान के भिक्षा रोज, अरे काठ के उल्लू बन गए राजा Bharat ek mauj. अरे मन की बात करे हर संडे बिना किसी के रोक,
आम नागरिक कुछ भी बोले
लो आ गई
जन कीड़ों की फौज।
अब देश में पढ़ना लिखना हो गया टैक्स पेयर पे बोझ, पर कावड़ियों पे फूल की चादर Bharat ek mauj. अरे Bharat ek mauj, अरे Bharat ek mauj, अरे Bharat ek mauj, अरे Bharat ek mauj.
अरे।